Kapil Sharma show का नया सीजन शुरू होने से पहले ही बखेड़ा हो गया है। Kapil के शो से Krushna Abhishek का पत्ता कट गया है और इस बात को खुद कृष्णा ने कंफर्म किया है। Kapil Sharma Show पर कृष्णा सबसे मेन कॉमेडियन है। Kapil के बाद वही पूरा स्टेज संभालते हैं। पिछले दो सीजन से कृष्णा Kapil Sharma Show का अहम हिस्सा बने हुए थे। उनके अलग अलग कैरेक्टर्स लोगों को खूब पसंद आ रहे थे। जून के महीने में Kapil और उनकी टीम ने शो से ब्रेक लिया और इस दौरान ये सारे कॉमेडियंस ने दुनिया भर में अपने स्टेज शो किए और जमकर कमाई की। विदेश से वापस लौटने के बाद Kapil अपने नए सीजन के लॉन्च पर लगे हुए हैं। इस बीच नए सीजन का प्रोमो भी शूट कर लिया गया है। पिंक विला की रिपोर्ट के मुताबिक इस नए सीजन में मेकर्स ने काफी बदलाव किए हैं। शो में नए आर्टिस्ट भी नजर आने वाले हैं, लेकिन इन सब के बीच Krushna Abhishek नहीं दिखाई देंगे। Krushna Abhishek ने इस खबर की पुष्टि करते हुए कहा है, शो के साथ एग्रीमेंट इश्यूज होने के कारण मैं ये शो नहीं कर रहा हूं। अभी कुछ वक्त पहले ही कृष्णा एक पार्टी में पहुंचे थे तो वो अपने नए सीजन को लेकर काफी एक्साइटेड थे। वो खुश होकर बता रहे थे कि इस बार वो शो में बहुत कुछ नया करने वाले हैं, लेकिन अब खबर आई है कि शो के साथ उनकी डील नहीं हो पाई है। इस बीच इस नए सीजन का हिस्सा भारती सिंह भी नहीं होंगी। भारती ने कुछ वक्त पहले ही बताया था कि वो छोटे से ब्रेक पर हैं और साथ ही वो रियलिटी शो सारेगामापा भी कर रही हैं। भारती ने कहा कि वो रेगुलर Kapil के शो में नजर नहीं आएंगी, वो कभी-कभार इस शो का हिस्सा बनेंगी। अब दो कॉमेडियन के जाते ही Kapil पर बहुत दबाव आ गया है। अब उनके साथ सिर्फ कीकू शारदा, सुदेश लहरी, चंदन प्रभाकर और सुमोना चक्रवर्ती बची हैं। इसके अलावा शो की जज अर्चना पूरन सिंह भी बनी हुई हैं। अगर शो पे आने वाले नए कॉमेडियंस खास कमाल नहीं कर पाए तो Kapil के लिए सीजन करना काफी मुश्किल भरा हो सकता है। फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या कृष्णा को शो में वापस लिया जाना चाहिए? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।